हेलो माई यूटूब फैमली आप सबी कैसे हो आसा करते हूँ आप सब बहुत अच्छे होगे सो फ्रेंड्स आप सबको गूड मॉर्निंग और मॉर्निंग हो चुका और मैं सोबही सुबह अपने कामों में लग गए हूँ तो सबसे पहले मैंने अपने गद्दे उठा लिया हैं तो अपना बैड शाप कर रही हूँ बहुत दश्ट हो गया इस पर तो मैंने सारे गद्दे उठा के और उस पर बैड पर मतब चाडू लगा रही हूँ इसके नीचे मतब गद्दो की नीचे निकला था नेल पैंट डुकू ने कहीं गुसिर दिया होगा तो नीचे पड़ा मिला था तब ही उचा उचा हो जाता मैं सोच रही है गद्दा उच चनी फ्राइ कर रहे हैं तो मैंने बॉइल तो कर दिये थे और डुगू स्कूल गया था तो उसके लिए मैंने मतलब बॉइल हुए और मतलब टमाटर मिर्ची बगेरा सारे मसाले आड़ करके बैसी दे दिया था हाजबन को मुझे खाने थे मतलब छोकर तल के तो हाजबन त चल ला हैं और मैं अपनी कर रही हूं साफसपाई और सभी लोग मिलके काम करते हैं तो थोड़ा जल्दी हो जाता है और मेरे घर में तो सभी मिल चुलकर ही काम करते हैं आज मैं सारी काम कर लूँगी तो मुझे सारी साफसपाई करना है हम नेडिसों को तो डेली ही काम रहत है लेकिन आज मैंने बैट को मतब बैट खोल रखा बैट की साफ सपाई हो रही है और गद्दे भी मैं चेंज करती रहती हूं उदर अधर मतब एक साइड से मतब एक तम से पिचक से जाते ना मतब डेट है रहा हो अपन भी मतब मज़ा नहीं आता लेटने में तो मैं हर आट दस दिन में चेंज करती रहती हूं उदर की उदर तो हैं मैंने ब्लैंकेट भी लगा दिया है बैट शीट भी लगा दी है अब आया डेशिंग टेबल का नमबर तो डेशिंग टेबल पर देखो कितना सारा मतब सामार रख दिया है जब भी आते हैं उपर नीचे से सर्दी में तो इधर ही सारा ऐसी डाल देते हैं और सकल समोसे खाय थे मतब मेरी कल तबयत खराब हो गी थी तो कुछ था नहीं मैडिशन खान करेनिच में मैं उसको फेक रही नहीं मैंने अपने बाल रख दिये कंगी करती है तो बाल रखने के लाद के लिए ब्यशन तो हैं उसको पैसी दे देता या ह तो पहले मेरे कवा आसे ही खटे हो गए थे तो 8060 के ऐसी ब हृप दियता थे तो 200-300 Caesar के कुछ ऐसी बिच गयते लेकिन बाल मेरे बहुत तूट रहे हैं और आज तो अभी तो मैंने नहाया नहीं बस साफ सफाई करने के बाद मैं नहाऊंगी तो अभी अपना ड्रेसिंग साफ कर लेती हूं तो बैसे भी ड्रेसिंग साफ मैं पहले डेली करती थी अब तो नहीं हो प अब मैं डेली पॉलिस इसको मतलब कपड़े से साफ नहीं करती हूं दो चार दिन आठ तस दिन बाद मैं ड्रेसिंग साफ करती हूं तो साम अंतुर ड्रेसिंग में बाद मैं लगाऊंगी सैट करूंगी अभी तो फिलाल डश्ट अटा दे तो मैंने साफ सफाई कर दी है और मैं अपने लिए चने लेकर आगी मतला अब मेरा ब्रेकफास्ट हो रहा है तो चाय वगेरा तो मेरी हो चुकी है चाय पीचुकी हूं और अभी चने खा रही हूं आप लोग भी ब्रेकफास्ट कर लीजेगा दो तीन दिन से तो बहुत ज् नहीं पी रही हूं क्योंकि अभी बहुत बड़ा दिन डला है तो इतना चाय बन जाता है नदब टू केजी दूद पूरा चाय में चला जाता है बहुत जादा चाय हुरा है आज कल कोई ना कोई आ जाता है तो इनके साथ मैं चाय पीलो बैठके और क्या चाय तो मिली जाता फिर मैं यहां कपड़े दो-तिन दिन के कपड़े रखे थे तो यह सासुमा कपड़े उपर से उठाके लाएं थी तो पोटली बना के दरी डाल गए तो मैंने तो अभी देखे सुबह और के साम कोई डाल गई है मैं तो अभी देख रहे हूं तो सोचा अब मेरे सारे काम हो इस अए नचे मसरे से मैं करें मारण के इस नहीं जादा नहांक औरा मैं जादा देख सुबहर और जाता है और थन भी पड़़ रही हैं पहुंद दाजान पहुना का मेरे कपड़े फोल्डिंग हो चुके बस थोड़े ही बच्चे हैं वो भी होने ही बाले हैं तो मैं सारे कपड़े अलग-अलग करके रख देती हूं अगर एक साथ सारे मिक्स करके रख देती हूं तो मतलब जो पहनते हैं लोग घर में अस्वेंड जैसे डूग को तो उतल के डाल जाते हैं तरोदर इसलिए मैं सारे कपड़े सबके अलग-अलग रखती हूं तो इसलिए मतलब ज़्यादा फैलते नहीं हैं तो पहनते हैं अगर यह ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक सेयर कर देना आप लोग को हर ब्लॉग अच्छा लगते हैं उसी तरीके से यह भी ब्लॉग अच्छा लगे